नमश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मैं एडियोग चैनल फ्रैक ब्रदर्स पे मैं हूँ आपका दोस्त कौशिक और आज इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं पर्फ्यूम कंपाउंड 150 की कंपोजिशन के बारे में तो पर्फ्यूम कंपाउंड 150 एक बेसिकली एगरोड बेस्ट या फिर उद बेस्ट कुछ वो है और जो लोग उद टाइब की पर्फ्यूम मेरिफेक्चर करना चाहते हैं या फिर उद टाइब की अक्तर प्रिपेर करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही यूसफ देखिए कंपाउंड 150 की जो एगरोड नोट है इसमें हमें सबसे पहले मिलता है एक लेदरी नोट लेदरी खुश्बी फिर आता है एनिमालिक एनिमालिक नोट फिर आता है उद की जो टिपिकल जो सुटनेस होती है वह तो सुटनेस वालव पार्ट फिर आता है इसमें जो उडी पार्ट जो एक उडी नेचर रहती है जो पृषच नेचर है का तो यह सारे जो नेचर है यह कंपाउट 50 भे आपको मिल एक मिलेगाए दिर नेचर एए लेदरी, ऐनिमलिक, स्वीटनेस, उडी, मस्की, एमले यह जो लेदरी और ऐनिमलिक है यह हमें एक खास तरह पर मिलने वाला है मोलीक्यूल से जिसका नाम है IVQ आई ओ बिटाइल कुईनली IVQ जो मोलीक्यूल है इसकी मोलीक्यूलर वेट है 185 इसकी फॉर्मूला है C13H15N यह है IVQ की फॉर्मूला और IVQ को अगर हम इस्सेमाल करते हैं परफ्यूम का पॉंट 150 के अंदर जैसे यह इस्सेमाल हो रहा है इसकी बेसिक मेचर लेदरी और अनिमली पर रहता है बहुत ही a strong substance है तो इसको इस्सेमाल करने से पहले dilution करना बहुत ही necessary है इसको 1% dilution में अगरा इस्सेमाल करें तो यह सही रहता है मेरे हिसाब से अब जिन लोगों को पता नहीं कि यह percentage का मतलब क्या होता है उनके लिए मैं repeat करना चाहूंगा जो मैं हर वीडियो में कुछ अपकर कहे देता हूं पहली शेक के बाले में 1% IBQ की जो preparation है यह कैसे बती है हमने 1 gram ले लिया IBQ और 99 gram हमने ले लिया DPG तो यह जो solution मना यह 1% होता है 1% मतलब 100 भाग के अंदर वो कितना है 100 भाग के अंदर अगर एक भाग है तो वो 1% में आता है 100 भाग के अंदर अगर कोई 10 भाग है तो वो 10% में आता है तो उसी हिसाब को अगर हम ग्राव में समझे तो 99 gram of लियमीजी के साथ 1 gram IBQ को अगर हम करते हैं तो वो 1% मतलता है IBQ का तो हमें जो IBQ चाहिए वो उस तरह की चाहिए 1% भाग फिर आता है sweetness यह sweetness की जो खासियत है यह आपको मिलेगा इढ़ाँ मौल चाहिए इढ़ाँ मौल अगरेडाँ मौल से एथा मौल अधर। मैमा ट्रके स्वेश्ट प्रकें जोटो इढ़ाँ मौल एख वही उनीक लाग की करिक़ें है दौस्टों चीनी की या फिर चीनी टाइप के चीजों को अगर हम बाउर्ड करते हैं तो उसकी जो पुषबू आती है टिपिकरी जो बखूर में आपको सुईटनेस मिलता है वो सुईटनेस आपको इथाई मॉन्टॉल से मिलने वाला यह आपको कृस्तलाइन फॉड में थर्श फर्फ न मिलेगा यह भी बहुत शार्फ मेटीरियल है काफी पाउर्फुल है तो इसे इस्तवाल करते से पहले जो प्रस पर्सलिशंट इसकी तयार करता नेससिति है तो इसे यह उन परसेंट में हाँ इस्तवाल करेंगे अब उसके बाद आता है उडी नेचर और मस्क यानेबर तो उडी नेचर जो है उडी और एमबर वाला जो नेचर है ये दो आपको एक पर्फेक्ट केमिकल से मिल जाएगा जिसका नाम है एम्प्रोसेनाइट अ-ब-ब-------- इचरो------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------------- और अगर यह नहीं मिलता है तो इसकी एक substitute है जिसको P-A-D-A-M-B-E-R पैड बेमर के नाम से जाना जाता है या फिर इसकी एक local नाम भी है पद्मिनी पद्मिनी को आप ट्रेट नेम भी समझ लेजी अर्फाल एक chemical है उसका नाम है पद्मिनी यह पद्मिनी केमिकल एम्डोसिनाइप का काम कर जाता है और यह इंडिया में मिलता है दोस्तों तो पद्मिनी डाग में से यह OODI और Embry यह दोनो नेचर ही आ जाता है और यह काफी powerful note है OODI और Embry combination भी फिर आता है यहां से मस्क वाली note अब मस्की जो note है मस्की वो भी OODI के note के साथ जो मस्क में लेवाला है उस तरह पर note आपको प्रवाइट कर सकता है कैश मेरान इसको एक तरह से दोस्तों कहा जाता है मस्क इंडानो आई एंडिये एनो एन यह एनो एनी का बतलब आता है यह एक किटोन है यह एक एनी किटोन की ग्रूब में आता है कैश मेरान और इसमें हमें मस्क की कुछ गो मिलता है इसकी मॉलिकूलर वेट है 206 देखेए 206 मॉलिकूलर वेट की जो डाइवेंशन है मस्क वाली चीज़ की इसको मैं कहना चाहँगा कि यह कंपेर तो दी अधर मस्क काफी घंका है गैलक्सोलाइट, टोरलाइट, अबर्टोलाइट या फिर एमरेट मस्क टोन यह जो नाइपरजेनस मस्क कंपाउंट से हम की ग्रूप्स को देख लीजिए उनसे कंपेरिजन में अगर हम देखे तो यह कैश्मेराँ मस्क टोन, यह काफी हलका है तो यह एक डिफ्यूसिट मस्क है जिसमें हमें उधी नेचर मी मिल जाता है अर्थाथ एगरूप की खुश्बूब में यह सपोर्ट एक होड़ने से ही हमें एक एगरूप स्ट्रक्चर की बेसिक मिल जाता है फिर यहां पर कुछ मॉडिफाई करने के लिए मॉडिफाई के तौर में हम इसंचियागों डाल सकते हैं जो लाइस्टाल ग्रूप से है तो चलिए इनकी जो रेशियो है जो परसर्पेच होगा इन्हें इस्तिमाद करने का वो हम अभी यहां पर लिख लेते हैं यह वन परसंट वाला जो आईवी क्यू है इसे हम ले लेते हैं तीज क्राउं फिर यह जो कैश्मेरान है 10% केश्मिनार याद रखीए काश्मिनार को हम इसमालट कर रहे है मस्क के ही और यह मस्क वाला केश्मिनार है वो यहाँ पर 10% होके इसमाल होने beginner केश्मिनार को हम लेते है कुछ 20 points अब यहाँ पर sweetness वाला chemical है ethPH пор offer शॉर्ट में लिप लेते हैं यह 1% वाला है इसे हम ले लेते हैं 40 ग्राम और यह इतना ज्यादा कि इसको 40 ग्राम हम क्यों समन करें क्योंकि बहुत सारे लोगों को यह यह जो समन करें जो आपने बहुत समय जो चाहिए जो नेचर में बनने वाला उध है उसमें स्वीटनेस उस तरह से नहीं होता है उसमें एक अनिवलिक शार्पनेस होता है और एक फ्रेश स्वीट एक तरह की कॉन्कॉशन होती है बहुत सारे चीज़ों को मिला के तो वैसे सिंथेटिक में और सिंथेटिक टाइप में अगर आप इसहां ही मॉल्टन को थोड़ा ज़्यादा रखते है तो इस पे जो स्वीटनेस मिलता है यह काफी साइस्पेक्टरी है अब इनके बाद इस्समाद होने वाला है एम्डो से नाइड या फिर पद्मिनी तो पद्मिनी आप यहां पे डाल सकते हैं मियर अपांट दस ग्राम के आसमास तो इस से हमारा जो बेसिक स्ट्रक्चर है यह तैयान हो जाता है यहां पे 30 प्लस 20 फिप्टी फिर 40 नाइटी हो गया पद्मिनी अगर हम दस ग्राम डाल देते हैं तो यह टोटल बन जाएगा हमारा 100 ग्राम पूद में ऊडी और एंबरी नेशर को इतना जादा ना रखे तो मेरा सजेशन है यहां पे कि पद्मिनी का पहले 50 परसने डायूशन बना लीजिए और इसको आप इससे माद कीजिए आठ ग्राम के आश कास है ग्राम छोड़ के रखीए दो ग्राम अन्ड्रिट होना से यह दो ग्राम बाकी रह जाएगा इस 2 gram में हम क्या डाल सकते हैं इस 2 gram में हम Essential ओल सकते हैं ओद में खास तरफे हिंदी ओद जो होता है Natural ओदा वादा उस हिंदी ओद में भी एक Natural essential ओद को इस्दिमाल किया जाता है जो है ननल नगर मोथा यह सिप्रियॉर को नाम से जहां जाता है नगर अधा 0.30 ग्राम के आसपास जा सकता है दूसरा एक इसंटियावाल है जो उद के शेत्र में महत्य चिद्रा से ताम कर सकता है वो है पचुली पचुली आप 0.30 ग्राम तक डाल सकते हैं अगर चाहे तो पचुली में एक विस्टिडियास ओडी नेचर होता है एक डार्ट डाइक की अरोमा है जो उद के स्ट्रक्चर में फिट हो सकती है फिर और एक पटिडियाव जा सकता है विच इस आठी मीशिया आठी मीशिया जो है यह आप में सिमाल कर सकते हैं 0.60 के रांड यह आठी मीशिया इसिमाल करने से आपकी जो पर्फ्यूम बनेगी उसकी शार्पनेस में कैमफरी शार्पनेस एड़ हो जाएगा और अगर आप चाहिए कि इन तीन चीजों को भी अपने दरब से एक रेशियो बना के पहले इन तीन चीजों की अलग ब्लेंट बना के टेस्ट कर लें तो वह भी आप कर सकते हैं फिर उस ब्लेंट से आप 2 ग्राम फुल्फिल कर सकते हैं तो यह रहेगा तो उस तो बेसिक स और मस की नेचर भी इस्ट्रेक्चर में आपको मिल जाता है तो इस तरह की हूद आप इस्सेमाल कर सकते हैं अपने पर्फ्यूम के लिए या फिर अपने अतर के लिए और यह बहुत जादा कॉस्टी भी नहीं होने वाला है क्योंकि यह जो केमिकल्स हैं यह सारे केमिकल्स अलगबग 10,000 के रेंज में ही आ जाते हैं 10,000 केजी से भी कम पर्फ्यूम का जो प्रेजेंट रेट है यह एक बर्फ चेक करना होगा यह मुझे पता नहीं बर बाकी जो केमिकल्स है यह तो बहुत ज़्यादा कीमिक्टी हैं और यह ओल्स में अगर आपको प्वांटिटी इस एड़ करना चाहते हैं तो आप 10% बागा और सेंडल इस समाद करें यह तरह कि यह पर्सेंड रोल तो है यह सेंडल उप ग्रूप की के भी करने और इसका 10% अगर आप इस समाद करते हैं तो यह सुईटनेस एक बूदिलेस एक मतलब सॉट सुईटनेस को जिनरेट करती ह यह जादा से जादा 6 ग्राम तक सपूर्टेट है इस पंबिनेशन में जहां पे हम इसकी 100 ग्राम प्रिपेर कर रहे हैं तो 100 ग्राम का हिसाब मैं बता दिया है केजी का हिसाब जो है आप अपने कलब से कर लेका तो आशार करता हूँ कि इस स्ट्रक्चर से अगर आप अपन पर्फ्यूम ट्रेणिंग और डिवलॉपन इस्टिट्यूट एट शांतिरी केदन जिसकी वीडियो आपने इससे पहले भी देखा है तो यहां में फिजिकल तॉट पे पर्फ्यूम मेरी सिखाने की जो ट्रेणिंग है यह शुरू हो चुकी है अगर आप चाहे तो आप यह पर्फ्यूम से यह सब कुछ मिल जाएंड़ी यहां पर और दोस्तों ऑनलाइन में सीखने की सुविदा भी उपलब्त है अगर आप चाहे तो ऑनलाइन में भी जॉयर कर सकते हैं वहां पे आपको हर एक टॉपिक पे डेडिकेटेड वीडियो मिलेगा आपको नोट्स मिलें और वन इस-to-one interaction जो है वो phone call में होने वाला तो देरबन कीजिए अगर पर्फ्यूम सीखने की इंटरेस्ट है या फिर पर्फ्यूमरी के काम को और भी बेतरी तरीके से जानना चाहते हैं with basic dimensions with aromatic chemistry and proper application of materials तो आप उसे संपर कीजिए और मेरे इस चैनल को like, share और subscribe करना मत पूर दोस्तों, thank you, thanks for watching